तो हम एक क्वेश्चन कर रहे थे, ठीक है, जिसके अंदर मैंने आपको डाटा दिया बेसिक आवर्स एट आवर्स, ठीक है, rate per hour seven per hour, standard hours per unit zero point zero three three, मतलब एक यूनिट बनाने के पीछे कंपनी ने कितना टाइम दिया, zero point zero three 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 hours, ठीक है, और बजटेड आवर्स कितने हैं, बजटेड यूनिट्स कितने हैं, थ्री सिक्सटी, ठीक है। अच्छा, अब चलते हैं ninety percent of time saved. अब हमारे पास टाइम सेव्ड जो है ना वो गिवन नहीं है, टाइम सेव्ड हमारे पास गिवन नहीं है। टाइम सेव्ड कैसे निकालोगे? Time saved is equal to time allowed minus time taken. अच्छा, टाइम टेकन कोई मुझसे पूछ रहा था कि टाइम टेकन क्या है। अगर हम जाके देखें ना क्वेश्चन, देखो यार, बे-, अ, एक दिन मैंने कहा था एक दिन का बोनस निकालना है, तो उसका बेसिक आवर्स एट, उसने ये तो नहीं बोला ओवर टाइम लगाया, तो इसका मतलब लेबर ने कितना टाइम लिया, आठ घंटे। लेबर ने आठ घंटे काम किया ना, बेसिक आवर्स जो उसकी आठ घंटे, वो टाइम टेकन ही हुआ ना, रोज का जो वो काम करता है, एट आवर्स हो गया टाइम टेकन। अब टाइम अलाउड गिवन नहीं है, टाइम अलाउड के लिए क्या है, actual units produced, actual units produced multiply time allowed per unit, ठीक है, ऐसे ही है ना। लेकिन अगर एक, एक गुर याद रख लो कि अगर वैसे तो टाइम अलाउड, वैसे तो एक्चुअल यूनिट्स यूज करते हैं हमेशा, अगर आपके पास बजटेड और एक्चुअल दोनों होते हैं तो फिर आप एक्चुअल यूज करते हैं, जैसे कि हमने पिछले सवाल में किया। लेकिन जिस सवाल में एक्चुअल ना गिवन हो, बजटेड गिवन हो, ये दुनिया का मतलब पूरे MA1 का रूल है, कहीं पे भी एक्चुअल और बजट वाला सीन होना, अगर एक्चुअल ना गिवन हो तो बजट यूज कर लो, ठीक है ना। अब एक्चुअल यूनिट्स क्या है हमारे पास, three sixty units multiply time allowed per unit zero point zero three three three, ठीक है, तो zero point zero three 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 multiply three sixty, ये आपके पास है इलेवन पॉइंट नाइन एट एट तकरीबन, इलेवन पॉइंट नाइन एट एट, ठीक है, इलेवन पॉइंट नाइन एट एट, तो इलेवन पॉइंट नाइन एट एट आपके पास ये आ गया, माइनस एट आवर्स, ये टाइम अलाउ आया, मतलब माइनस एट कर देते हैं इसमें तो थ्री पॉइंट नाइन एट एट आ जाएगा, थ्री पॉइंट नाइन एट एट, ठीक है। अब थ्री पॉइंट नाइन एट एट आ गया टाइम सेव, थ्री पॉइंट नाइन एट एट आ गया टाइम सेव, इसका नाइन्टी परसेंट लोगे पहले और फिर मल्टीप्लाई कर दोगे बेसिक रेट यानी कि सेवन के साथ, यानी इसका ninety percent multiply seven, twenty five point one two four, twenty five point one two four dollar क्या बन रहा है, बोनस बन रहा है। तकरीबन सारों ने ठीक ही बताया है, ठीक है। अगर किसी का ऊपर नीचे थोड़ा बहुत है तो देख लो एक मरतबा सोल्यूशन देख लो, और अगर पिक्चर वगैरह लेनी है तो ले लो क्वेश्चन की जल्दी से, ठीक है यार, ठीक है, एक मिनट।
सही है, सबने ठीक किया। हाँ पॉइंट्स की वजह से थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। पेपर में ऐसा कोई इशू नहीं होगा पॉइंट्स वाला, ठीक है ना, वहाँ पे एग्जैक्टली अमाउंट्स की होती हैं। अच्छा, इससे अगला आप लोगों को जो टॉपिक करवाया था, हाँ, ग्रॉस एंड नेट सैलरी वाला। देखो यार, ग्रॉस एंड नेट सैलरी का क्या हिसाब किताब है, आ, कल जो करवाया था ना वो ये था, मैंने आपको कल गेम बताई थी, वो ये थी कि ना होता ये है कि ग्रॉस सैलरी वो सैलरी होती है जो एम्प्लॉय का हक बनता है। ग्रॉस सैलरी, एक मिनट, ग्रॉस सैलरी वो सैलरी होती है जो एम्प्लॉय का हक होता है, ठीक है ना। फॉर एग्जांपल एम्प्लॉय का हक है आपके राइट, उसका राइट यानी कि उसका हक है कि उसको हज़ार मिले जितना उसने काम किया, लेकिन उसमें से डिडक्शंस होती हैं, थोड़ा बहुत टैक्स कटता है जिसको यहाँ यूके में पे ही बोलते हैं, पे as you earn. N I C क्यों होती है? इमरजेंसी सिचुएशन के लिए, और पेंशन के तो आपको पता ही है कि क्यों वो कंट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है ना। मतलब कि सौ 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 तीनों चीज़ें माइनस होकर नेट सैलरी कितनी बनी, सात सौ, जो कि वो उसको मिलेगी, वो घर लेके जा सकता है, ठीक है ना, ये वाली सैलरी। लेकिन बाकी कटौती मतलब कि डिडक्शंस के बाद। अब मैंने कल एक ना बात कर रहा था, वहाँ पे मैंने ना लेक्चर रोक दिया था, वो वो मैं पॉइंट इसके अंदर ना एक दो बातें थी जो मैंने अभी नहीं बताई थी, वो पहले सुन लो। एक तो मैंने बात आपको उसी वक्त बताई थी, लेकिन उस वक्त लेक्चर एंड हो रहा था। मैं थोड़ा सा ना कहाँ बनाऊँ इसका, जगह नहीं पड़ी इस साइड पे, यहाँ पे करते हैं। देखो कल ना मैंने आपको एक बात की थी, ये दोबारा मैं ये वाला पॉइंट समझाना चाह रहा हूँ क्योंकि मैंने एक फॉर्मूला समझाना है आपको इससे ना। देखो मिस्टर ए की सैलरी बनती है हज़ार, बनती कितनी थी हज़ार, उसमें से उन्होंने कितना सौ टैक्स दे दिया, ऐसे ही मतलब उसे पे ही सो उन आ, असल में ना अब मैं एनआईसी और पेंशन कंट्रीब्यूशन की बात करने लगा हूँ। जो उसकी सैलरी थी ना, गौर से सुनना, जो उसकी सैलरी थी असल में जो बनती थी उस जो हजार पे, उसके मुताबिक जो उसका टैक्स बनता था वो सौ था, मैंने माइनस कर दिया। मिस्टर ए ने जितना कमाया उसके मुताबिक जो टैक्स सौ बना, सारा का सारा खुद दिया। उसके अंदर ये नहीं था कि एम्प्लॉय ने, उसके एम्प्लॉयर, एम्प्लॉय होता है जो जॉब कर रहा होता है, ये मैं बार बार एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर बार बार बोलूंगा, अभी कंफ्यूज ना होना। एम्प्लॉयर होता है बॉस, जिसकी कंपनी है वो एम्प्लॉयर है, जो काम कर रहा है वो एम्प्लॉय है, ठीक है। अब एम्प्लॉय जो काम कर रहा है उसके मुताबिक उस, उसको अपना टैक्स खुद ही देना था, उसने दे दिया सो। जब एनआईसी की बात आई, नेशनल इंश्योरेंस कंट्रीब्यूशन की बात आई, तो पता चला कि मिस्टर ए का जो एनआईसी है वो टोटल है डेढ़ सौ, बनती डेढ़ सौ है, मिस्टर ए की तरफ से बनती डेढ़ सौ है, लेकिन मिस्टर ए सारा का सारा डेढ़ सौ अपनी तरफ से नहीं देगा। असल में बनती मिस्टर ए की तरफ से कितनी है, डेढ़ सौ, लेकिन ये रूल होता है यूके के अंदर कि जितनी बंदे की एनआईसी बन रही होती है उसमें से थोड़ा हिस्सा बंदा खुद डालता है अपनी सैलरी में से, या, यानी कि सौ, फॉर एग्जांपल सौ जो है वो उसने खुद डाला, यानी यहाँ, यहाँ से मैंने माइनस कर दिया सौ, क्योंकि उसकी सैलरी में से सौ कटा, बाकी बनती डेढ़ सौ थी, पचास एम्प्लॉयर ने डाला, यानी कि उसके बॉस ने डाला। ये रूल है एनआईसी के सिलसिले में, ठीक है। Same is the case with pension. उस बंदे की पेंशन बनती थी, असल में जो रूल्स होते हैं कैलकुलेशंस के मुताबिक जो पेंशन बनती थी उस बंदे की वो बनती थी एक सौ अस्सी। एक एग्जांपल बता रहा हूँ, पेंशन कितनी बनती थी, एक सौ अस्सी बनती थी, लेकिन H M R C, H M R C मतलब कि जो टैक्स अथॉरिटी है वो कहती है, या जो वहाँ पे टैक्स लेने वाली है, या, अ, जो बिजनेस अथॉरिटीज हैं वो कहती हैं ऐसा ना करो, सारा वो नहीं देंगे, थोड़ा बहुत तुम उससे लो, यानी कि सौ फॉर एग्जाम्पल सौ ले लिया एम्प्लॉय से खुद, यानी कि सौ उसकी कटौती हुई, ऊपर वाला एटी बॉस डालेगा, ऊपर वाला एटी बॉस डालेगा। यानी कि गौर से सुनना, एम्प्लॉय ने अपनी तरफ से सौ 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 तीनों कटवा के सात सौ रुपया घर ले गया, इंजॉय मारा, ठीक है, खर्चे वर्चे किए। बात आ गई है कि जो ये पचास और ये अस्सी दिए हैं, ये उसको यानी कि जो बॉस है उसको एक्स्ट्रा पड़े हैं, उसको देने पड़े हैं। यानी कि अगर कोई पूछे कि यार एम्प्लॉयर को टोटल खर्चा कितना हुआ है, अगर कोई पूछे कि एम्प्लॉयर यानी कि बॉस का टोटल खर्चा कितना हुआ है, अगर कोई कि-, वो और मैं उठ के एक अजीब सा बंदा उठ के कह दे कि सिर्फ और सिर्फ हज़ार है, सिर्फ और सिर्फ जो ग्रोस सैलरी है वही उसने दी है, सिर्फ और सिर्फ उसने ग्रोस सैलरी दी है हज़ार, तो गलत हो जाएगा सवाल। अगर आप एमसीक्यू में पूछे कि एम्प्लॉयर का टोटल खर्चा कितना एम्प्लॉयर को पड़ा है, आप लिख दो ग्रोस सैलरी यानी कि हज़ार, गलत हो जाएगा। उसने एक तो हज़ार दिया, हज़ार दे दिया, हाँ डिडक्शंस तो बाद में हुई, वो एम्प्लॉय के, अ, सर, सर दर्द है, लेकिन अ, अ, जेब से बॉस ने हज़ार पकड़ा निकाल के दे दिया ना, क्योंकि उसमें से सौ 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 ये जो ये तीन सौ है ये बॉस की जेब में नहीं गया, ये तो गवर्नमेंट को गया। बॉस ने टोटल कितना जो हक बनता था एक हज़ार अपनी जेब से निकाल दिया, तो पहली चीज तो ग्रोस सैलरी निकल गई, गौर से सुनना। प्लस जो ये पचास दिया था एम्प्लॉयर ने, मा-, बॉस ने जो ये पचास दिया था, इसे बोलते हैं employer, employers NIC portion, employers NIC, कि जो एम्प्लॉयर्स बॉस ने जो एनआईसी एक्स्ट्रा से डाली थी ये पचास plus employers pension contribution, employers pension contribution, यानी ये जो, ये जो अस्सी डाला था, ठीक है, एक मिनट रुको, एक मिनट।
अच्छा तो एक तो होती है ग्रोस सैलरी, ठीक है, एक होती है ग्रोस सैलरी, एक होता है एम्प्लॉयर्स का एनआईसी, एम्प्लॉयर्स का मालिकों का बॉस ने जो दिया हुआ है पार्ट दिया हुआ है ये पचास, और एक होता है अस्सी। ग्रोस सैलरी कितनी है? एक हजार पचास प्लस एटी, ये कितने बन गए? ग्यारह सौ तीस। यानी कि उस लेबर के पीछे, उस लेबर के पीछे एम्प्लॉयर को, बॉस को हजार रुपया नहीं कॉस्ट पड़ी, ग्यारह सौ तीस रुपए कॉस्ट पड़ी, ठीक है। ये आते हैं एमसीक्यू, यहाँ तक क्लियर है? अगर क्लियर है तो यस लिखो, अगर क्लियर है तो यस लिखो।
सर ये आपने कॉस्ट ऑफ एम्प्लॉयज लिखा है या employer?
Employer, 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 employer R लिखा हुआ है, रुको मैं दोबारा लिख लेता हूँ। एम्प्लॉयर्स, ठीक है, या बल्कि एम्प्लॉयर हाल ही लिख लेता हूँ, ठीक है। बॉस की कॉस्ट होती है वो जो, आ, अपना जो उसको पड़ी है ना हर चीज, जो एम्प्लॉय को पड़े हैं वो पता है क्या है, वो हजार उसकी सैलरी थी, उसमें उसने जो डिडक्शंस दिए हैं वो उसकी, उसको देने पड़े, कॉस्ट नहीं है उसकी डिडक्शन है, उसको सात सौ सैलरी मिल गई, ये सीन है, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स था, पॉइंट था, ये आता है मतलब ना। अच्छा, अब हम जा रहे हैं टूवर्ड्स एक छोटा सा टॉपिक।
सर जब सर जब एम्प्लॉयर की हम कर एम्प्लॉयज की करते हैं तो सब डिडक्ट कर देते हैं और जब एम्प्लॉयर की करते हैं तो उसमें पेमेंट तो वो भी कर रहे हैं तो हम उसे ऐड क्यों करते हैं?
जी जी हाँ।
अब जिस तरह ये क्वेश्चन इसमें हमने एनआईसी भी ऐड की है, एम्प्लॉयर्स की पेंशन कंट्रीब्यूशन भी ऐड किया, हालांकि पे तो वो भी कर रहे हैं, तो ये एडिशन क्यों हो रही है फिर?
हाँ देखो, देखो मेरी बात सुनो, एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर जो था, बॉस जो था, उसने उसको ग्रोस सैलरी मिली है या उसने दी है, पहले मुझे ये बताओ।
मिल, मिली है उसे।
नहीं, एम्प्लॉयर को मिली थोड़ी है, एम्प्लॉयर ने, बॉस ने तो एम्प्लॉय को सैलरी दी है,
जी पे करनी होती है।
सैलरी दी है, एक ग्रोस सैलरी दी, ठीक है, फिर उसके बाद उसके अलावा भी क्या क्या दिया पोर्शन में, थोड़ा बहुत पोर्शन डाला एनआईसी और पेंशन में, मतलब कि सिर्फ ये ग्रोस सैलरी जो है ना, ये, ये जाएगी, ये दे रहा है किसको, अपने जो वहां पे जॉब करने आया हुआ है एम्प्लॉय, उसको मिली नहीं है। बॉस को सैलरी थोड़ी मिलती है, बहुत किसी बिजनेस का मालिक होगा उसकी सैलरी थोड़ी होगी, उसने जो बंदे रखे होंगे उसकी, उनकी सैलरीज होंगी। ये जो सैलरी उसने दी है, फिर एम्प्लॉयर्स का एनआईसी दिया है, फिर एम्प्लॉयर का पेंशन का कंट्रीब्यूशन वाला हिस्सा डाला है, दो हिस्से डाले और एक सैलरी दी, ठीक है। ये तीनों मिलके उसको अब टोटल खर्चा हो गया, क्योंकि उसकी जेब से निकले हैं तीनों चीजें, इस वजह से ऐड की है, ठीक है।
और वो एम्प्लॉई है जिसको वो पैसे मिलते हैं। बॉस को तो हर प्रॉफिट एंजॉय करता है ना, बॉस प्रॉफिट एंजॉय करता है। अच्छा, अब हम चलते हैं आगे towards the next topic. Next topic है यार, अ, आसान सा टॉपिक है, आसान सा। इसके अंदर बल्कि मैंने एक एग्जांपल बनाई हुई है। मेरे असल में ना बड़े एक ना, अ, नोट्स हैं, कुछ स्टूडेंट्स को तो पता भी होगा जो मेरे, अ, फिजिकली मुझसे पढ़े हुए हैं। नोट्स जो है ना वो मेरे बड़े मज़े के बनाए हुए हैं मैंने, उसमें इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ वगैरह चीज़ें वगैरह मैंने लिखी होती हैं। हाँ, एक एग्जांपल दे रहा हूँ बेसिकली ना, ये, ये जो मैं अब टॉपिक कराने लगा हूँ ना, ये टॉपिक वैसे पढ़ाया नहीं जाता, ये एमसीक्यू के अंदर ही कराया जाता है, लेकिन उसका थोड़ा बहुत बेसिक तो पता, पता होना। देखो यार, पहले ना एक, एक स्टोरी है, सिर्फ सिर्फ स्टोरी सुननी है, इसमें कुछ ये नहीं करना कि इसका कुछ आपने निकालना है, वो मैं एमसीक्यू में समझाऊंगा, सिर्फ स्टोरी सुनो आप। स्टोरी ये है कि देखो, एक कंपनी थी, एक कंपनी है, ठीक है, वो ना अपने ना लेबर्स को पे करती थी किस तरह, टाइम, टाइम बेस्ड। वो अपने लेबर को पे करती थी टाइम बेस्ड। ये मैं एक मिनट इसका नाम लिख दूं, टॉपिक का नाम है change in remuneration method, remuneration method, spelling और राइटिंग अपने अपने, ठीक है ना। अच्छा, एक होती है टाइम बेस्ड, ठीक है, एक कंपनी थी जो अपने लेबर को किस तरह पे करती थी, टाइम बेस्ड, यानी कि घंटों के हिसाब से पे करती थी, जितने घंटे वो काम किया उतनी सैलरी ले जाता था। फॉर एग्जांपल उसका लेबर ने ना एक, वन, मैं वन वीक के हिसाब से कर रहा हूँ कि वन वीक में फोर्टी फोर आवर्स काम किए टोटल, ठीक है, उसमें से थर्टी एट आवर्स बेसिक थे, थर्टी एट आवर्स थे बेसिक, फोर आवर्स थे ओवर टाइम, थर्टी एट आवर्स थे बेसिक, फोर आवर्स थे ओवर टाइम, ठीक है। बेसिक में से भी प्रोडक्टिव आवर्स थे थर्टी एट में से सारे के सारे प्रोडक्टिव थे, आइडल जीरो थे, आइडल आवर्स जीरो थे, उसने सारा काम ही किया, ठीक है। और फोर आवर्स में से, अ, बाकी एक मिनट, थर्टी एट फोर नहीं आएगा यहाँ पे, सिक्स आएगा, सॉरी सिक्स आएगा ओवर टाइम, ठीक है। ये ओवर टाइम था, और इसमें से क्या सीन था, इसमें ये सीन था कि सिक्स में से जो सिक्स के सिक्स थे वो जनरल ओवर टाइम थे, और स्पेसिफिक ओवर टाइम में कुछ भी नहीं था, ठीक है ना। कंपनी अभी टाइम बेस पे कर रही है, उस लिहाज से उसने रेट दिया, फॉर एग्जांपल बेसिक रेट था फाइव, जनरल ओवर टाइम को सिक्स को एक मल्ट-, एक मरतबा बेसिक रेट से मल्टीप्लाई किया, सिक्स को दूसरी मरतबा उसके टाइम एंड हाफ वाला रेट था। मैं अपनी ये कोई सवाल ही तो आपको पता है ना, तरीका तो आपको आगे, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि सैलरी जितनी उसकी बन रही है टाइम बेस के मुताबिक। थर्टी एट इंटू फाइव कितनी, one ninety, six into five thirty, six into two point five fifteen, ठीक है। इस लिहाज से उसकी सैलरी कितनी बन रही है लेबर की, टोटल सैलरी, टोटल जो बन रहा है वन नाइन्टी, थर्टी और फिफ्टीन, ये कितना हो गया टू थर्टी फाइव पर लेबर। यानी कि स्टोरी के अंदर ये सीन है कि जब कंपनी ने टाइम बेस इतना घंटे, उन्होंने कितने घंटे काम किया, फोर्टी फोर घंटे काम किया, जब कंपनी ने टाइम बेस रखा लेबर को, तो एक लेबर को एक हफ्ते का टू थर्टी फाइव डॉलर जो है उसको देना पड़ा। टू थर्टी फाइव डॉलर एक लेबर को देगी कंपनी, अगर वो ये इस तरह वाला सीन है, अगर इतना उसने काम किया, ठीक है, ये तो आप लोग मानोगे, सही है।
और अगर कंपनी के पास दस एम्प्लॉयज हैं, अगर कंपनी के पास दस एम्प्लॉयज हैं, सिर्फ स्टोरी समझो, ये ना समझो कि हमने करना क्या है इसके अंदर, सिर्फ स्टोरी समझनी है। दस एम्प्लॉयज हैं तो दस multiply two thirty five, two three five zero total labour cost हो गई, टोटल लेबर कॉस्ट हो गई कंपनी के लिए। टोटल लेबर कॉस्ट कितनी हो गई? टू थ्री फाइव जीरो, तेईस सौ पचास डॉलर एक हफ्ते की लेबर कॉस्ट कंपनी निकाल रही है, ठीक है ना। अच्छा, और सीन ये है कि टू टोटल लेबर कॉस्ट कितनी हो गई? टू थ्री फाइव जीरो। दोबारा सुन लो, एक लेबर की टू थर्टी फाइव, दस लेबर्स की टू थ्री फाइव जीरो, और कंपनी ने यूनिट्स बनाए फॉर एग्जाम्पल हजार लेबर, जितनी भी लेबर काम कर रही थी उन्होंने मिलके यूनिट्स कितने बनाए? हजार। अब मेरे से कोई पूछे कि यार लेबर कॉस्ट पर यूनिट कितनी होगी, तो वो भी मैं निकाल लूंगा, क्योंकि टोटल लेबर कॉस्ट भी मेरे पास है और यूनिट्स भी मेरे पास है। तो टोटल लेबर कॉस्ट है टू थ्री फाइव जीरो, यूनिट्स है हजार, तो two dollar two point three five per unit मेरी आ गई लेबर कॉस्ट। दोबारा सुनो, एक कंपनी है, उसका जो लेबर है, इस एक लेबर ने वीक में जितना, एक हफ्ते में जितना काम किया, उसकी सैलरी बनी टू थर्टी फाइव। दस एम्प्लॉइज हैं, टू थ्री फाइव जीरो कंपनी को देने पड़ेंगे। पर यूनिट के हिसाब से देखा जाए तो एक यूनिट के पीछे कितने रुपए लगे? टू, टू पॉइंट थ्री फाइव। यानी कि इस टू पॉइंट थ्री फाइव को जब कंपनी सेलिंग प्राइस डिसाइड करेगी, जब कंपनी एक यूनिट बेचने लगेगी और यूनिट फॉर एग्जांपल आया पीछे से दस रुपए का, तो वो दस रुपए के अंदर टू पॉइंट थ्री फाइव भी शामिल करेगी कि यार क्या कहते हैं इसके अंदर तो मैं हमारी लेबर कॉस्ट भी लगी है, वो भी तो पूरी करनी है, वरना तो लॉस में चले जाएगा। कॉस्ट क्लासिफिकेशन याद आ गया पहला दिन, फॉर अप्रोप्रिएट सेलिंग प्राइस, जिसमें मैंने कहा था कॉस्ट की एक एक हिसाब होना चाहिए। तो लेबर कितना, एक, एक यूनिट के पीछे लेबर का कितना खर्चा हो रहा है? Two point three five per unit. एक लेबर के पीछे, एक यूनिट के पीछे लेबर का कितना हो रहा है? Two point three five. Company में ना अभी तक जो ये बंदा काम कर रहा था ना, वो था थर्टी डेज अकाउंटेंट। कौन था? कौन था भाई? भाई था थर्टी डेज अकाउंटेंट, जिसने ये सारा चला रहा था। रिपीट कर दूं, देखो यार रिपीट कर देता हूँ। मैंने कहा कि एक हफ्ते के अंदर लेबर का जो, जो सैलरी बन रही है उसके काम के मुताबिक, टाइम बेस के मुताबिक टू थर्टी फाइव है। कंपनी के पास है दस लेबर, दस एम्प्लॉइज, कंपनी के पास है दस एम्प्लॉइज, तो टोटल कितने हो गए, कंपनी को कितने देने पड़ेंगे? टू थ्री फाइव जीरो। और पर यूनिट में देखा जाए तो कंपनी ने नए हजार यूनिट्स, तो उस लिहाज से two three five zero divided by हजार यूनिट्स आ गया dollar two point three five per unit. यानी एक यूनिट के पीछे लेबर का कितना खर्चा हुआ? एक यूनिट फॉर एग्जांपल अगर मैं डायरी बनाता हूँ, ये डायरी बनाता हूँ, अब जितनी डायरीज बन, हजार डायरीज बनाई, एक डायरी के पीछे इसके अंदर, इसी के अंदर जब मैं गया हूँ लेने के लिए, तो उसने मुझसे सिर्फ इस गत्ते का और इस पेजेस के पैसे नहीं लिए होंगे, इसके अंदर लेबर कॉस्ट शामिल होगी, इसके अंदर सारे खर्चे शामिल होंगे, और उसके बाद प्रॉफिट भी शामिल होगा, फिर मुझे मिली होगी। तो जो लेबर का खर्चा था वो two point three five per unit आ रहा था। लेकिन ये सारा काम कौन कर रहा था? थर्टी डेज अकाउंटेंट। बिल्कुल ठीक कर रहा था, बिल्कुल ठीक कर रहा था, लेकिन उसे कोई अपडेट काम नहीं कर रहा था। किसी ने क्वेश्चन पूछना है?
अच्छा, कोई अपडेट काम नहीं कर रहा था। कोई अपडेट काम का मतलब ये है कि कोई, अ, सेविंग नहीं कर रहा था कंपनी की। फिर वहां पे आया भाई ACCA कोई, कोई ACCA आया, कोई chartered accountant आया, कोई एक्सपीरियंस बंदा आया, उसने कहा कि यार ये क्या चल रहा है। उसने कहा तुम लोगों ने एनालिसिस किया कि तुम लोग, अ, इस कॉस्ट को किसी तरह बचा सकते हो। 30 डेज अकाउंटेंट कहता नहीं भाई ये जिस तरह है इतनी ही है, 2.35 पर यूनिट ही आना है। वो जो क्वालिफाइड प्रॉपर बंदा आया ना, उसने कहा भाई मैं बताता हूँ रुको। उसने कहा आप लोग जो टाइम बेस दे रहे हो, अगर तुम लोग टाइम बेस दे रहे हो अपने लेबर को, तो उस लिहाज से तुम्हें एक यूनिट के पीछे जो खर्चा आ रहा है वो है 2.35, उस लिहाज से 2.35 आ रहा है एक यूनिट का खर्चा। तुम लोग इनको, तुम लोगों ने एनालिसिस किया कि अगर तुम लोग इनको आउटपुट बेस दोगे, हमने दो बेस पढ़ी थी रिम्यूनरेशन की, याद है हमने दो बेस पढ़ी थी रिम्यूनरेशन की, एक था टाइम बेस और एक था, अ, वर्क बेस, वो आउटपुट बेस, ठीक है। उन्होंने कहा अगर तुम लोग इनको आउटपुट, आउटपुट बेस दोगे तो क्या तुम लोगों को कोई फायदा नजर आता है, ठीक है। तो वो 30 डेज अकाउंटेंट कहता है यार हमें क्या पता, हमें तो फायदा वै-, वैसे ही नजर नहीं आ, आ, हम जो कर रहे हैं वैसे ही कर रहे हैं, ठीक है ना। अच्छा तो अब क्या सीन है, चला गया एक मिनट, ये रहा। अच्छा अ, अब क्या सीन है कि उसने कहा कि वर्क बेस दे के देखो, वर्क बेस मतलब आउटपुट बेस दे के देखो, ठीक है। हमने ना क्या किया, वो थ-, वो जो 30 डेज अकाउंटेंट को कहा कि कंपनी के मालिक ने तू थोड़ा साइड पे हो, थोड़ा इधर उधर हो जरा, इसकी जगह बैठा ACCA को। ACCA आया, ACCA मतलब या कोई क्वालिफाइड बंदा आया, उसने क्या कहते हैं वर्क बेस का ना बजट बनाया कि अगर हम इनको आउटपुट बेस यूनिट्स की बेस पे सैलरी देते हैं, अगर हम इनको यूनिट्स की बेस पे सैलरी देते हैं तो क्या हमें फायदा होता है। अच्छा, उसने आगे कहा कि आप अपनी लेबर को ना ऐसा करो, आप अपनी लेबर को ना सैलरी दो, आप अपनी लेबर को उतनी सैलरी दो जितनी पहले दे रहे थे, लेकिन देख लेते हैं हिसाब किताब देखते हैं। पहले हम दे रहे थे ना 2350 टोटल, अब देखते हैं। आप वर्क बेस में उसने कहा कि आप डिफरेंशियल वो आउटपुट बेस में इस तरह रखो कि आप ना डिफरेंशियल पीस वर्क को फॉलो करो। इस तरह एक स्टोरी के लिहाज से सुनो आप, अभी मैं अभी कह रहा हूँ स्टोरी सुननी है, टेंशन नहीं लेनी कि कॉन्सेप्ट क्या है इसके अंदर, सिर्फ स्टोरी सुनो। यूनिट्स की कितने थे, 0 से, तो सारे लेबर को कह दो कि जो बंदा 0 से 80 तक यूनिट्स बनाएगा ना उसको एक यूनिट के पीछे ना 2.10 का रेट मिलेगा, 2.10। और जो बंदा 80 से जितने भी ज्यादा बनाएगा ना, 80 से 81 से अबव बनाएगा, उसे 2.5 पर यूनिट मिलेगा। ये मैंने करवाया हुआ है डिफरेंशियल अलग अलग मल्टीप्लाई, ठीक है। अच्छा, अब हर बंदे ने यूनिट्स बना लिए 110, हर बंदे ने यूनिट्स बना लिए 110, हर बंदे ने यूनिट्स कितने बना लिए, गौर से सुनना, हर बंदे ने यूनिट्स कितने बना लिए 110। यानी कि अब अस्सी यूनिट्स तक दो सौ दस का रेट था, अस्सी से आगे जितने भी थे टू पॉइंट फाइव का रेट था। उस 210 यूनिट्स के मुताबिक जो सैलरी जो लेबर की कॉस्ट बनी, यानी कि लेबर को जो हमने देना है, वो किस तरह निकालेंगे कि एक लेबर ने 110 बनाए 80 के पहले 80 के लिए उसको मिलेगा 2.1 ऊपर वाले 30 यानी कि टोटल 110 करने ना तो ऊपर वाले 30 के लिए 2.5 ठीक है? तो 80 इंटू टू पॉइंट वन आपके पास आया 168 ठीक है? और 30 इंटू टू पॉइंट फाइव आपके पास आया 75 ठीक है? टोटल एक बंदे की सैलरी कितनी बनी? एट प्लस फाइव थर्टीन वहीं से देख लेना शहजादे। टू फोर्टी थ्री गौर से सुनो। यहाँ पे मैंने क्या कहा वर्क बेस के अंदर ये सीन हुआ कि कंपनी ने कहा कि हम वो क्वालिफाइड ACCA ने कहा कि भाई हमने टाइम बेस नहीं देना, हम वर्क बेस देंगे ज़ीरो से लेके एटी यूनिट तक अगर बनाओगे तो दो दो two two point one two point ten और एटी से लेके आगे जितने बनाओगे तो टू पॉइंट फाइव ठीक है? टोटल यूनिट्स एक लेबर ने बना लिए एक सौ दस, ठीक है? उस लिहाज से एक सौ दस के लिहाज से उसकी सैलरी कितनी बन रही है? टू फोर्टी थ्री बन रही है। एक सौ दस के हिसाब से उसकी सैलरी कितनी बन रही है? एक लेबर की सैलरी कितनी बन रही है? टू फोर्टी, ठीक है? अगर अच्छा एक बंदे ने बनाए भाई 110 यूनिट्स और कमाए 243 दस बंदे ही काम कर रहे हैं एम्प्लॉय तो दस ही बैठे हुए ना एम्प्लॉयज़ तो नहीं ना हमने हटाए। दस बंदों के हिसाब से क्या सीन होगा कि इसको मल्टीप्लाई कर दो दस से तो टोटल कितने यूनिट्स कंपनी बना लेगी? ग्यारह सौ। टोटल कितने कंपनी बना लेगी यूनिट्स? ग्यारह सौ, ठीक है? और लेबर को कितना देना पड़ेगा? इसको भी दस से मल्टीप्लाई कर दो टू फोर थ्री ज़ीरो यानी कि ग्यारह सौ यूनिट्स बनाने पे कितना पे किया जाएगा? टू फोर थ्री ज़ीरो ठीक है? अच्छा अब देखते हैं कि एक यूनिट पे अगर देखें कितना खर्चा आता है। Cost per unit labour cost per unit labour cost per unit कैसे आएगी? Two four three zero divided by ग्यारह सौ। ये आ गया two point two one per unit. देखो, अभी भी हम उन्हें पे सही कर रहे हैं, पे हमने उनको ठीक किया, मतलब हमने जो वर्क बेस के मुताबिक उनको रखा है ठीक रखा है, लेकिन देख रहे हो अभी कितना खर्चा हो गया टू पॉइंट टू वन, पहले कितना था टू पॉइंट थ्री फाइव। एक यूनिट के पीछे हमने ज़ीरो पॉइंट कितने का, ज़ीरो पॉइंट कितने बनने, ज़ीरो पॉइंट वन फोर का खर्चा बचा लिया। किस तरह? सिर्फ उसको कन्वर्ट करके इनटू क्या कहते हैं वर्क बेस। जैसे जब अगर हम, मैं कोई बंदा रखता हूँ, अगर मैं उसे सोचता हूँ यार इसको इस तरह पे करना है, फिर मैं सोचता हूँ नहीं नहीं यार क्या कहते हैं अगर मैं इसको इस तरह भी पे करूंगा तो काम चल सकता है, ठीक है। तो देखो पहले आपने और, और मजे की बात बताऊँ, मजे की बात बताऊँ, एक और मजे की बात यहाँ बतानी है आपको कि पहले 2.35 था टाइम बेस के मुताबिक, वर्क बेस में कन्वर्ट किया, एम्प्लॉइज उतनी ही है, लेकिन खुद ब खुद क्या हुआ, लेबर कॉस्ट पर यूनिट बच गई, कम हो गई। अब अगर हम कंपैरिजन करें ना दोनों चीजों में, तो कंपैरिजन देखो, इंप्रूवमेंट्स देखो। जब हम टाइम बेस कर रहे थे, अब गौर से सुनना, जब हम अब ये अब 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 असल इंप्रूवमेंट्स आएंगी। जब हम टाइम बेस कर रहे थे तो कितने घंटे लगाए थे लेबर ने, मैंने सबसे स्टार्ट पे बताया था, ये देखो 44।
ठीक है, 44 आवर्स। जबकि जब मैंने वर्क बेस की बात की तो मैंने किसी ओवर टाइम की बात ही नहीं की, जितना उसका बेसिक रेट था वो बेसिक वर्क था वो 38 आवर्स। ये वर्क बेस में मतलब आउटपुट बेस में, ये आउटपुट है और ये टाइम बेस, दोनों में इंप्रूवमेंट्स बता रहा हूँ आप लोगों को ना। फोर, पहले 44 आवर्स में इतना काम कर रही थी, टाइम भी ज़्यादा कॉस्ट भी ज़्यादा। अब देखो मैंने किसी ओवर टाइम की बात नहीं की, 38 आवर्स के अंदर ही सारा काम हो रहा है, 38 आवर्स के अंदर ही 110 यूनिट सबने बनाए, ठीक है ना। अच्छा, पहले कितने यूनिट्स बन रहे थे? 1000। ज्यादा टाइम के बाद कम यूनिट बन रहे थे, अब कम टाइम के बाद ज्यादा यूनिट्स बन रहे हैं, क्योंकि देखो ना एक बंदा को जब आप यूनिट्स की बेस पे पैसे दोगे तो वो चाहेगा मैं यूनिट ज्यादा बनाऊं, तो देखो कम टाइम कम, और एक बंदे को अगर आप टाइम की वजह से पैसे दोगे तो वो कहेगा मैं टाइम ज्यादा लगाऊं, तो हम, हमें क्या जरूरत है हम पैसे भी ज्यादा दें टाइम भी ज्यादा दें। अच्छा, तीसरा फायदा कि यहाँ पे 2.35 एक यूनिट के पीछे बनता था और यहाँ पे 2.21 पर यूनिट, यानी कि इतना फायदा है, इतना फायदा है, क्या कहते हैं, इतना फायदा है। अ, अगर आपका, आप प्रॉपरली इस चीज को जज कर सकते हो कि यार टाइम बेस बेटर है या वर्क बेस। जरूरी नहीं है कि हमेशा वर्क बेस बेटर हो, कभी कभार वर्क बेस में आपको लॉस हो रहा होता है, आप टाइम बेस पे कन्वर्ट करो, आपके वो कॉस्ट कम हो जाती है। ये डिपेंड करता है आपके सारे जो आपके रूल्स हैं उसके ऊपर। लेकिन मैं आपको एक स्टोरी सुना रहा हूँ। अच्छा, अभी स्टोरी मैंने सारी सुना तो दी, मैंने आपको इसमें ये नहीं कहा कि कुछ सीखना है आपने, सिर्फ स्टोरी सुनाई है। जस्ट आपने सिर्फ एक बात जहन में रखनी है, सिर्फ एक बात जहन में रखनी है, वो ये बात जहन में रखनी है कि भाई रिम्यूनरेशन मेथड को ना चेंज करके ना पैसे बचाए जा सकते हैं, cost, labour cost per unit बचाई जा सकती है। सिर्फ ये पॉइंट के लिए मैंने सारी स्टोरी सुनाई है, ठीक है। अब इससे रिलेटेड एमसीक्यूज आएंगे किट के अंदर, वो हम किट में ही करेंगे, ठीक है। मुझे बताओ ये क्लियर हुई, स्टोरी क्लियर हुई यहाँ तक? और आज का लेक्चर जो है सबको क्लियर हुआ है? एंड नहीं करा मैं, एंड नहीं करा, वैसे पूछ रहा हूँ आज का लेक्चर क्लियर हुआ सारा सबको? हाँ भाई सबने बताना है, सबने। किसी ने कोई क्वेश्चन पूछना है तो पूछ लो। रिकॉर्डिंग मैं यहाँ पे बंद कर रहा हूँ।